Rajasthan विश्वविद्यालय के पूर्व महासचिव नरेश मीणा ने बारां में प्रेस वार्ता की और बताया कि सोमवार को पूर्व उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट के जन्मदिन पर रक्तदान शिविर आयोजित किया जाएगा, जो पूरे प्रदेश भर में आयोजित होगा। शिविर में महिलाओं सहित युवा बड़ी संख्या में भाग लेंगे। बारां में आयोजित होने वाले शिविर के लिए 2500 यूनिट रक्त संग्रहण का लक्ष्य रखा गया है। और अब खबर बीकानेर के कोलायत से, जहां कपिल सरोवर के जोहड़ पायतन पर हो रहे कब्जे और अवैध खनन को लेकर ग्रामीणों ने शिकायत की थी। इसके बाद इसके बाद चानी हल्का पटवारी विकास दाधीच मौके पर पहुंचे और टेचरी से कोलायत आने वाले पानी के रास्ते की रिकॉर्ड के अनुसार जांच की। पटवारी विकास दाधीच ने बताया कि कपिल सरोवर के जोहड़ पायतन पर भूमाफियाओं की ओर से कब्जा करने की शिकायत मिली थी। जांच में सामने आया कि खनन का ओवरबर्डन नदी के रास्ते में डाला जा रहा है। इस पर संबंधित व्यक्ति को नदी के रास्ते से बर्डन हटाने के लिए निर्देश दिए गए और नदी का रास्ता खुलवाया गया। बारां के शाहबाद में सोमवार से धार्मिक स्थल खुल जाएंगे। हालांकि कंटेनमेंट जोन में पहले की तरह ही पाबंदियां रहेंगी। इसको लेकर उपखंड अधिकारी अरविंद शर्मा ने बैठक का आयोजन किया, जिसमें गृह विभाग की गाइडलाइन पर चर्चा की गई। साथ ही धार्मिक स्थलों में कोरोना गाइडलाइन की पालना सुनिश्चित करने के निर्देश भी दिए गए। एसडीएम अरविंद शर्मा ने बताया कि कंटेनमेंट जोन में धार्मिक स्थल नहीं खोले जाएंगे। साथ ही सभी धर्मगुरुओं को कोरोना गाइडलाइन की पालना करवाने के निर्देश दिए गए हैं। और इस वक्त की बड़ी खबर कोटा से, जहां एसीबी।